हे दोस्तों, welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज है टेंथ दिसंबर और कोल इंडिया कंपनी की तरफ से उसके सेल के ऊपर क्वार्टरली बहुत बड़ा एक न्यूज़ सामने निकल कर आया है। और यहाँ पे मुझे जो कोल इंडिया का अभी करंट मार्केट प्राइस चल रहा है, यहाँ पे मुझे फ्रेश पोजीशन बनाने का बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी दिख रहा है और ये अपॉर्चुनिटी आपको गंवाना नहीं चाहिए। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम ये पूरा न्यूज़ बारीकी से देख लेते हैं, उसके बाद कोल इंडिया में आपका रणनीति क्या होगा आगे, इसके ऊपर भी पूरा डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT OPEN कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम न्यूज़ के ऊपर आ चुका हूँ मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं टेंथ दिसंबर दो हज़ार बीस चार बज के बारह मिनट, ये आज का लेटेस्ट न्यूज़ है। न्यूज़ का हेडलाइंस देखिए, coal India e auction. E auction क्या होता है वो मैं थोड़ी देर बाद आपको समझाता हूँ। E auction sale rise 77% to 68 million ton, MT means million ton, during April to November. यानी ये अप्रैल टू नवंबर का जो ड्यूरेशन है, यहाँ पे पर्टिकुलर ये टाइमिंग पे कोल इंडिया का जो ई ऑक्शन सेल 77% बढ़ गया है, राइज किया है। क्या न्यूज़ है और डिटेल्स में हम नीचे पढ़ते हैं। चलिए सबसे पहले मैं आपको बोलता हूँ ई ऑक्शन सेल क्या होता है। कोल इंडिया एक बहुत बड़ा कंपनी है, इसके अंदर अलग-अलग टाइप का प्रोजेक्ट होता है। अब कोल इंडिया क्या करता है, दूसरे कंपनियों को प्रोजेक्ट देता है, जैसे कि कोल माइनिंग का प्रोजेक्ट होता है, अ, इसका इलेक्ट्रिसिटी या, अ, सोलर पैनल बिठाने का प्रोजेक्ट, ये अलग-अलग कंपनी को ये प्रोजेक्ट ऑर्डर देता है। तो यहाँ से जो टोटल मतलब इस क्वार्टर ये जो पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन दिया, इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर 77% रेस किया है सेल, ठीक है। ये बहुत बड़ा नंबर है दोस्तों। अब न्यूज़ हम यहाँ पे डिटेल्स में पढ़ते हैं। On Thursday said it has registered a 77% growth in e auction sale under 5 window at 68.3 million ton, ठीक है, during April to November period of the, uh, ongoing financial. Last year इसी टाइम पे आप देखिए compare to, uh, 38.6 million ton book during the same period a year ago, यानी लास्ट ईयर पे इस टाइम फ्रेम के अंदर सिक्सटी, 38.6 मिलियन टन था और इस साल ये बढ़ के हो गया है 68.3 मिलियन टन, यानी काफ़ी बढ़िया यहाँ पे जंप दिखाई दिया। और ये जंप का असर दोस्तों हमें इसका जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट निकलने वाला है, दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट जनवरी या फरवरी में निकलेगा, वहाँ पे आपको साफ साफ दिखाई देगा। और कोल इंडिया के अंदर दोस्तों अभी बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट भी चल रहा है, तो यहाँ पे मुझे कोल इंडिया की शेयर प्राइस में पोजीशन बनाने का बढ़िया मौका दिख रहा है। सिर्फ आज नहीं दोस्तों, मैं जब कोल इंडिया का शेयर प्राइस 120 की लेवल पे आया था, आपको याद होगा, ज़्यादा दिन की पुराने बात नहीं है, लगभग एक हफ्ता 10 दिन पहले भी मैं आपको बताया था वीडियो बना के कि आप कोल इंडिया में थोड़ा थोड़ा करके इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दीजिए। आप कोल इंडिया का जो लॉन्ग टर्म से गिरावट हो रहा है कोल इंडिया की शेयर प्राइस में 400 से कोल इंडिया का शेयर प्राइस अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अक्टूबर की मिडिल अक्टूबर में यहाँ पे 110 पे आ गया था। तो आप गिरावट को मत देखिए, कोई भी शेयर का एक गिरावट का लिमिट होता है, ठीक है, कंपनी गिरने का, नीचे गिरने का एक लिमिट होता है। और कोल इंडिया के अंदर ये 100 और 110 का लेवल दोस्तों बहुत ही बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ले रहा है। और यहाँ से आप बाउंस बैक एकदम क्लियर कट बाउंस बैक आप देख सकते हैं, एकदम क्लियर कट बाउंस बैक, मतलब शार्प बाउंस बैक किया है। और अभी भी कोल इंडिया के अंदर दोस्तों वैल्यू अनलॉकिंग होना, बहुत वैल्यू अनलॉकिंग होना, होना बाकी है। इसीलिए दोस्तों मैं आपको बोल रहा हूँ थोड़ा थोड़ा करके, बहुत ज़्यादा शेयर नहीं, ठीक है। और कोल इंडिया का शेयर तो उतना ज़्यादा प्राइस भी नहीं है, देख सकते हैं आप एक सौ चौंतीस, एक सौ बत्तीस रुपये के। आज भी, आज पूरा मार्केट क्रैश हुआ था, बट कोल इंडिया का शेयर प्राइस आज पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया, आपको पता होगा। यहाँ पे आप देखिए कोल इंडिया का ये छः महीने का चार्ट पैटर्न है, कितना शार्प गिरा था, कहाँ पे 140 के लेवल पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बार बार रेजिस्टेंस फेस किया। तो कोल इंडिया के लिए अभी जो रेजिस्टेंस होगा वो होगा 140 का लेवल, और नीचे की तरफ सपोर्ट होगा सबसे पहले 120, उसके बाद 110। मुझे कम ही ऐसा पॉसिबिलिटी नज़र आ रहा है कि 110 तक आएगा। मैक्स टू मैक्स अगर गिरावट आया कोल इंडिया का ना तो 120 में यहाँ पे सपोर्ट मिल जाएगा। बाकी लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बढ़िया स्टॉक है। इसका आरएसआई लेवल देखिए दोस्तों बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, 67.51 इसका आरएसआई नंबर है। इसका बुलिंजर बैंड देखिए दोस्तों, जो अपर बैंड का नंबर निकल के आ रहा है 137 का, ठीक है, यानी ये 140 लेवल कोल इंडिया के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग मतलब चैलेंजिंग होगा, रेजिस्टेंस है यहाँ पे। तो ये लेवल दोस्तों बहुत ही स्ट्रॉन्ग सब रेजिस्टेंस फेस करेगा कोल इंडिया का। अगर ये 140 का लेवल क्रॉस करके ऊपर निकल गया तो कोल इंडिया दोस्तों 180 190 तक जाएगा, क्योंकि अगर आप लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न देखोगे तो उसके ऊपर मतलब 140 के ऊपर उतना ज़्यादा इसको मतलब रेजिस्टेंस नहीं मिलेगा, मिलेगा तो 200 की लेवल पे, ठीक है। और यहाँ पे सिर्फ आज नहीं, मैं इसके पहले बहुत बड़े बड़े इंडिया के ब्रोकरेज, इसके पहले भी मैं वीडियो में आपको दिखाया था ब्रोकरेज कंपनी की तरफ से कोल इंडिया में 190, कोई 180, कोई 170 का टारगेट आया था। तो दोस्तों यहाँ पे मुझे लगता है कि थोड़ा थोड़ा करके आपको निवेश करना चाहिए कोल इंडिया शेयर में। आपको मतलब वेट नहीं करना चाहिए कि हाँ कब कोल इंडिया का शेयर 100 के आसपास आएगा या 100 के नीचे आएगा तब हम निवेश करेंगे। तो दोस्तों चलिए आज का कारोबार भी देख लेते हैं एनएससी के ऊपर।
यहाँ पे आज शेयर प्राइस ओपन हुआ था एक सौ पैंतीस रुपये बीस पैसे पे, हाई टच किया एक सौ पैंतीस पॉइंट फोर्टी फाइव पे, यानी open is equal to high था आज। लो टच किया काफ़ी नीचे आके एक सौ बत्तीस रुपये अस्सी पैसे, यानी तब थोड़ा सा डाउन में आया था, बट आज क्लोजिंग आप देख सकते हैं एक सौ चौंतीस रुपये अस्सी पैसे पॉजिटिव में आज क्लोजिंग थी, यानी फ्लैट आप बांध के चल सकते हैं। तो आज यहाँ पे आप देखिए मार्केट बंद हो गया, बट यहाँ पे बाइंग साइड में थोड़ा सा यहाँ पे 500 के आसपास शेयर एएम ऑर्डर लगा हुआ है, यानी आफ्टर मार्केट ऑर्डर। आज टोटल नंबर ऑफ क्वांटिटी जो ट्रेड हुआ है यहाँ पे देखिए ग्यारह लाख इक्यानबे हज़ार, यानी लगभग लगभग बारह लाख के करीब शेयर टोटल क्वांटिटी आज ट्रेड हुआ है। उनमें जो डिलीवरी उठाया गया है दोस्तों ये नंबर भी काफ़ी बढ़िया है, लगभग लगभग छत्तीस लाख शेयर का क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेड हुआ है। सॉरी दोस्तों माफ़ करना, मैं यहाँ पे थोड़ा आपको गलत इन्फॉर्मेशन दिया, ये ग्यारह लाख नहीं है, सॉरी ये एक करोड़ उन्नीस लाख, सॉरी माफ़ करना दोस्तों, एक करोड़ उन्नीस lakh share total number of quantity trade हुआ है। उनमें जो डिलीवरी उठाया गया है दोस्तों छत्तीस लाख तीस हज़ार क्वांटिटी का शेयर यहाँ पे डिलीवरी उठाया जा चुका है और डिलीवरेबल परसेंटेज है thirty point four eight percent। ये नंबर भी काफ़ी बढ़िया है, ठीक है, यानी लोग दबा के इसमें खरीदारी भी कर रहा है। तो दोस्तों एट द एंड आपको यही बोलूँगा, कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए ज़बरदस्त है, ज़बरदस्त, नो डाउट ज़बरदस्त है। आप अगर इसका 10 साल का 5 साल का चार्ट पैटर्न देखोगे तो इस ये ये कंपनी कोल इंडिया के अंदर आपको डाउनफॉल ही नजर आएगा, बट अभी कोल इंडिया का ऊपर की तरफ बाउंस बैक करने का टाइम आ गया। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ, हर एक डिप में, यानी कोल इंडिया अगर करेक्ट हुआ उसमें और आप थोड़ा शेयर ऐड करना, चार पाँच, ज़्यादा नहीं दोस्तों, आपको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी इसमें निवेश करना नहीं है, ठीक है। एक तो पी एस यू स्टॉक है, बहुत स्लो चलता है, ऊपर से लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न डाउन है, बट इसमें आप थोड़ा थोड़ा करके निवेश कीजिए, ठीक है, चार पाँच, चार पाँच शेयर, क्योंकि शेयर प्राइस उतना ज़्यादा नहीं है, एक सौ चौंतीस का शेयर है, तो आप चार पाँच, चार पाँच करके शेयर इसमें निवेश कीजिए। और आप अगर ऑलरेडी इसमें हायर लेवल पे होल्ड, मतलब हायर लेवल पे निवेश करके बैठा है एक सौ नब्बे, दो सौ या उसके ऊपर ऊपर लेवल पे, तो आपको यहाँ पे होल्ड करने का राय दूंगा। तो दोस्तों वीडियो को मैं यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।